दोस्तों, अगर आप भी एप्पल स्मार्टफोन परचेस करने वाले थे तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा सा वेट कर लेना चाहिए क्योंकि BBD Sale आने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम iPhone 12, 13, 14, 15 और प्रो स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि BBD Sale में आपको देखने को मिल जाएगी। उसके साथ साथ सेल कब आने वाली है, कौन से कार्ड्स पर डिस्काउंट मिलेगा और कितना डिस्काउंट मिलेगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और बिना किसी तरीके इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं सेल की। तो देखो, हर साल BBD Sale दशहरे से ऑलमोस्ट दो वीक पहले आती है, क्योंकि जैसे BBD Sale खत्म होती है उसके बाद दशहरा सेल स्टार्ट हो जाती है। तो इस बार जो सेल है वो 24 सितंबर से लेकर 30 सितंबर के बीच में आ सकती है। अभी बात करूं कार्ड्स की तो देखो H D F C, S B I, I C I C और एक्सिस बैंक के कार्ड्स पर मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिलता है। अगर आपके पास इन बैंक का कार्ड अवेलेबल है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं है तो जुगाड़ कर लो, या फिर अभी ऑलमोस्ट एक महीने का टाइम है तो आप कार्ड के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। बात करूं discounts की तो देखो दो discounts देखने को मिलते हैं मेजर। पहला तो हो गया बैंक डिस्काउंट। बैंक डिस्काउंट 2000 से लेकर 3000 के बीच में देखने को मिल जाता है, और जो दूसरा डिस्काउंट मिलता है वो है एक्सचेंज बोनस डिस्काउंट, जो कि अगेन 2500 से लेके 4-5 हजार तक भी जा सकता है। अभी बात कर लेते हैं iPhone 12 की। तो देखो इस स्मार्टफोन को लॉन्च हुए ऑलमोस्ट 4 साल के आसपास हो चुका है। अगर आप एक कट्टर एप्पल फैन है तो आप इसे जरूर कंसिडर कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ कॉन्स भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि इनबॉक्स कोई भी चार्जर नहीं मिलेगा, सिक्सटी हर्ट्ज की डिस्प्ले है, सिक्सटी फोर जीबी वाला बेस वेरिएंट मिलता है और उसके साथ साथ बैटरी लाइफ भी इतनी इंप्रेसिव देखने को नहीं मिलती है। ये स्मार्टफोन पिछले साल की BBD Sale में थर्टी टू ट्रिपल नाइन के आसपास आया था। इस बार एक्सपेक्टेड है 27 से 28,000 के आसपास आ सकता है, इंक्लूडिंग बैंक ऑफर, और विदाउट बैंक ऑफर 30,000 के आसपास ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा। अभी बात कर लेते हैं iPhone 13 की। इस स्मार्टफोन को भी लॉन्च हुए ऑलमोस्ट 3 साल के आसपास हो चुका है और पिछले 2 साल से BBD Sale में ये one of the best selling smartphone रहा है। अगर आप 40,000 के आसपास one of the best Apple smartphone ढूंढ रहे हैं तो ये एक बहुत ही अच्छी चॉइस रहने वाली है। यहाँ पर बेस वेरिएंट one twenty eight GB ROM वाला देखने को मिल जाएगा, उसके साथ साथ इंप्रूव्ड कैमरास और इंप्रूव्ड बैटरी लाइफ देखने को मिलती है और कंसिडर जरूर कर सकते हैं। पिछले साल ये स्मार्टफोन सेल के टाइम पे अमेज़न पे थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन पे सेल हो रहा था इंक्लूडिंग बैंक ऑफर। इस साल ये स्मार्टफोन इंक्लूडिंग बैंक ऑफर 30 से लेकर 35,000 के आसपास आ सकता है, विदाउट बैंक ऑफर 35 से 38,000 के आसपास देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं iPhone 14 की, जो कि ऑलमोस्ट iPhone 13 की जैसी ही स्पेक्स के साथ आता है। प्रोसेसर, डिस्प्ले ऑलमोस्ट सेम देखने को मिल जाती है। देखो दोनों स्मार्टफोन में सिर्फ एक जनरेशन का ही डिफरेंस है। आप iPhone 13 को भी कंसिडर कर सकते हैं। बाकी अगर आपको लेटेस्ट स्मार्टफोन ही चाहिए एप्पल की तरफ से तो आप iPhone 14 के साथ जा सकते हैं, जो कि पिछले साल BBD Sale में फोर्टी नाइन ट्रिपल नाइन के आसपास सेल हो रहा था। इस बार ये स्मार्टफोन एक्सपेक्टेड है इंक्लूडिंग बैंक ऑफर अंडर 40,000 के आसपास आ सकता है। विदाउट बैंक ऑफर 40 से लेके फोर्टी टू फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास देखने को मिल जाएगा। एक अच्छा स्मार्टफोन है और इसे आप जरूर कंसिडर कर सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं iPhone 14 Plus की। अगर आपको बड़ी डिस्प्ले और अच्छी बैटरी लाइफ चाहिए तो 14 Plus के साथ जा सकते हैं, जो कि पिछले साल BBD Sale में 60,000 के आसपास सेल हो रहा था। इस बार आपको इंक्लूडिंग बैंक ऑफर ये स्मार्टफोन 43 से 45,000 के आसपास देखने को मिल सकता है। विदाउट बैंक ऑफर 45 से 50,000 के आसपास ये स्मार्टफोन मिलने वाला है। उसके बाद बात कर लेते हैं iPhone 15 की।
जो कि इस साल one of the best selling smartphone रहने वाला है एप्पल की तरफ से सेल के टाइम पे, और सभी iPhone 15 का ही वेट कर रहे हैं। और सबसे ज्यादा वेट इसीलिए भी कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर one of the best upgrades देखने को मिल जाते हैं as compare to previous iPhones. सबसे अच्छा यहाँ पर डायनेमिक आइलैंड वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी, उसके साथ साथ टाइप सी वाला पोर्ट मिल जाएगा, अपग्रेडेड कैमरे की क्वालिटी है। बात करो प्राइसिंग की तो देखो आने वाली BBD Sale में ये स्मार्टफोन हो सकता है अंडर 50,000 के आसपास आ जाए, जो कि इंक्लूडिंग बैंक ऑफर मिलेगा और 4-5 मिनट के लिए ही आने वाला है। उसके बाद इसकी जो प्राइसिंग है वो फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री थाउजेंड के आसपास हो जाएगी। विदाउट बैंक ऑफर 55,000 के आसपास ये स्मार्टफोन मिलने वाला है। बाकी अभी बात कर लेते हैं iPhone 15 Plus की। यहाँ पर भी बड़ी डिस्प्ले के साथ साथ डायनेमिक आइलैंड वाली डिस्प्ले, टाइप सी वाला चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। और बात करो प्राइसिंग की तो ये स्मार्टफोन BBD Sale में अंडर 60,000 के आसपास आ सकता है। विदाउट बैंक ऑफर आपको 60 से 65,000 के आसपास ये स्मार्टफोन देखने को मिलने वाला है। बात करो प्रो सीरीज की तो iPhone 14 Pro इस बार 75 से 85,000 के आसपास एक्सपेक्टेड है, आ सकता है। iPhone 14 Pro Max 90 से लेके 1 लाख के आसपास आने वाला है। 15 Pro इस बार 1 लाख से 1,10,000 के आसपास और Pro Max 1,20,000 से लेके 30,000 के आसपास देखने को मिल सकता है, इंक्लूडिंग बैंक ऑफर्स। बाकी दोस्तों जितनी भी मैंने आपको प्राइसिंग बताई है ना, ये शुरू के कुछ ही मिनट के लिए रहने वाली है, 10-15 मिनट के लिए। उसके बाद प्राइसिंग ग्रेजुअली बढ़ते हुए देखने को मिल जाएगी। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब।